नमस्कार, मैं पंडित पवन कुमार पांडे आप लोगों के समक्ष पुनः हाजिर हूं। तेरह फरवरी दो हज़ार चौबीस दिन मंगलवार। क्योंकि देखा जाता है कि इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में हर कोई इंसान परेशान है, कोई करियर को लेकर के, तो कोई अपने व्यवसाय, तो कोई अपने संतान को ले से परेशान, तो कोई अपने वैवाहिक जीवन को लेकर के परेशान। कब हमारा सही होगा, कब होगा बिल्कुल परफेक्ट, और उसके लिए करना क्या होगा, कौन से मंत्र का जाप, कौन से ग्रह की शांति, ऐसे तमाम प्रकार की जानकारियां आपके समक्ष जो नंबर चल रहा है इस पे भी आप मुझसे कभी भी भी बात कर सकते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स। बशर्ते आपको सिर्फ इतना करना होगा कि आपको अपनी बर्थ डिटेल्स सेंड करना होगा। पहली राशि लेते हैं मेष राशि, जिसका स्वामी मंगल, और मंगल की उपस्थिति जो कि चतुर्थ ग्रही योग बना करके आपके भाग्य स्थान पर स्थित है, तो आज का दिन आपका भाग्य थोड़ा सा डिस्टर्ब रहेगा। जैसे मन और माइंड कंफ्यूज्ड होता है, उसी प्रकार से हमारा जो भाग्य भाव है वो थोड़ा कंफ्यूजन स्थिति में रहेगा। अर्थात काम करूं अथवा ना करूं, भाग्य कितना साथ देगा कितना नहीं देगा, कंफ्यूजन वाली स्थिति को यहां पर क्रिएट करेगा। यानी तीन या तीन से अधिक भाव ग्रह जिस भाव में बैठेंगे उस भाव से संबंधित फल को डिस्टर्ब कर देता है। तो वहीं पर करियर पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए काफी अच्छा दिन आज आपका गुरेगा निकलेगा। और एक पॉइंट ऑफ की, की, की बात है कि आज आपको अचानक धन लाभ होगा। करियर क्षेत्र से भी मान सम्मान प्रतिष्ठा में जो है वृद्धि के योग बनते हैं। तो ऐसी स्थिति जो है कि आपकी जन्म पत्रिका, लेकिन वहीं पर अष्टम का सूर्य है या अष्टम का आपका मंगल है, ये आपको कुछ गुप्त बीमारी भी दे सकते हैं। अगर कोई पुरानी बीमारी अगर आपको है तो आपको परेशान कर सकता है। विदेश जाने के योग भी बन सकते हैं। बिगड़े हुए काम बनने की संभावना पूर्ण रूप से। अगर आप सरकारी महकमे से हैं तो थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा, अन्यथा आज आपके साथ में कुछ स्थिति डिस्टर्ब कर सकता है। सामाजिक स्तर पर भी जो है कि मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आपका लकी कलर आज आपके लिए रहेगा नारंगी और भाग्य साथ देगा आपका बाईस प्रतिशत। वृषभ राशि, जिसका स्वामी शुक्र, शुक्र आपकी जन्म पत्रिका के भाग्य स्थान पर भी स्थित हैं। तो यहाँ पर एक स्थिति को यहाँ पर दर्शाता है कि आप आज आपका काफी लकी साथ होगा और भाग्य किसी महिला के द्वारा आपका आज कोई कार्य सिद्ध हो सकता है। वो महिला या तो आपके घर की हो सकती है, या तो वो महिला आपके कैरियर क्षेत्र की हो सकती है। इससे आज आपको धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है और भाग्य साथ देगा। आज आपको अपनी माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि थोड़ा सा मेंटल डिस्टर्बेंस हो सकती है और आप खास करके माता के साथ साथ में आ, महिला हैं तो अपने इन लॉस और माता दोनों को भी साथ आपके स्वास्थ्य को ध्यान देना और साथ में अपने भी स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने, क्योंकि नसों की प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं और यूरिन से संबंधित आपको भी प्रॉब्लम या इन्फेक्शन वाली स्थिति आज आपको परेशान कर सकती है। कोई धार्मिक यात्राएं जो हैं कि आपकी बन सकती हैं, यात्रा के योग बनते हैं। पूरा फोकस आज आपके संतान की तरफ पूर्ण रूप से बनेगा। अपने संतान को, उनके एजुकेशन को लेकर के, उनके स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा सा परेशान आज हो सकते हैं। उपाय क्या करेंगे आज? आज को उपाय आपको करना है, हनुमान मंदिर के के पास जाएंगी। हनुमान जी का आसपास अगर कहीं मंदिर है तो वहां पर जा करके एक तिल के तेल का दीपक जलाइए और धूप बत्ती जला करके श्री राम जय राम जय जय राम मंत्र का जाप करेंगी। तदोपरांत आपको ओम हनु हनुमते नमः इस मंत्र का जाप करने से आपके ऋण, रोग तथा शत्रुओं का भी नाश होगा, अर्थात इनमें भी कमी महसूस देखने को मिलेगा। आज लकी कलर जो आपका रहेगा सफेद और भाग्य प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है तीस प्रतिशत। मिथुन, अच्छा समय लेकिन कंफ्यूज्ड रहेंगे। थोड़ा सा कार्य क्षेत्र को लेकर के अपने अपने बिजनेस व्यवसाय को लेकर के करें अथवा ना करें, किस प्रकार से स्थिति होनी है, इसी उधेड़ बुन में आज आपका पूरा दिन निकलने वाला है। व्यापारियों के लिए व्यापार में थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे दिखाई दे रही है। आगे व्यवसाय का स्थिति आज आपकी अच्छी नहीं होने वाली है। तो वहीं पर जो है कि पिता और माता के स्वास्थ्य को लेकर के सबसे ज़्यादा मानसिक तनाव में आप रहेंगे और वहीं पर जीवन साथी के साथ में भी संबंध काफ़ी आज मधुर रहने वाले हैं। कोई धार्मिक यात्राएं आप कर सकते हैं। भाग्य और पराक्रम भाव अगर आपका अच्छा करना है तो आज आपको ओम सम शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप करना है और साथ में हनुमान चालीसा का पाठ करना है और ओम हनु हनुमते नमः इस मंत्र का जाप करेंगे, आपके लिए बहुत अच्छा लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसमें माता और पिता दोनों के भी स्वास्थ्य काफी अच्छे होंगे। आज आपका लकी कलर रहेगा फिरोजी और भाग्य साथ देगा आज आपका छब्बीस प्रतिशत। कर्क राशि, स्वामी जिसका चंद्रमा हो और चंद्रमा स्वयं जो है कि राहु के साथ में आपके भाग्य स्थान पर भाग्य को कहीं ना कहीं निर्बल बना देगा आज।
आज लक साथ नहीं देगा, इसलिए आपको कमर कसनी पड़ेगी कार्य क्षेत्र में, अपने अपने व्यवसाय क्षेत्र में। और थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता यहाँ पर भी कि आपके किसी जूनियर पर्सन से मान सम्मान की हानि आज होगी, तो इसलिए अगर आपसे कोई जूनियर पर्सन है तो उसको भी थोड़ा सा अपने साथ में लेकर के चलने से आपको अत्यधिक लाभ करियर क्षेत्र में। परिवर्तन अगर कोई करना चाहते हैं नौकरी में या फिर व्यवसाय में कोई परिवर्तन करते तो आज का दिन आपके लिए अति उत्तम रहेगा। निर्णय आज ले लीजिए, सफलता मिलेगी। धन में थोड़ा सा कमी महसूस होगी क्योंकि पानी की तरह पैसा आपका खर्च होगा। आज आपको आपके जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा। और मैरिड लाइफ को लेकर के थोड़ी सी चिंताजनक वाली बात रहेगी। मंगलकारी होने की संभावना पूर्ण रूप से दिख रही है। कोई रिश्ता बहुत लंबे समय से अगर बातचीत हो रही है तो यहाँ पर फिक्स होता हुआ नजर आ रहा है। लकी कलर रहेगा केसरिया और भाग्य साथ देगा आज आपका तेईस प्रतिशत। सिंह राशि, सूर्य की जो उपस्थिति आपकी जन्म पत्रिका के जिस भाव में बैठे, आज आपको गुस्सा, अड़ियल, जिद्दीपन, ये सारी चीजें स्थिति से आप गुजरने वाले हैं। कोई आपको आज परेशान करेगा, कोई कौन? जिससे आपने कर्ज लिया है, वो आपको मेंटली डिस्टर्ब कर सकता है। सरकारी महकमे में अगर हैं और कहीं कोई कागजी कार्रवाई में कोई कमी होगी तो आज आपको उसके कारण से परेशान होगा। और सिग्नेचर करने से पहले पूरे डॉक्यूमेंट्स को आज आपको पढ़ना पड़ेगा। और वहीं पर अगर प्रॉपर्टी से संबंधित कोई मुकदमा अगर होगा तो आज ये चीजें फाइनल तो नहीं होंगी ना, तो आपके पक्ष में होने की संभावना यहां पे दिख रही है, परंतु एक चीज प्लस पॉइंट है कि भविष्य में ये चीजें आपको ही प्राप्त होगी, जय आपका ही होने वाला है। उपाय क्या करना है आज? या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्था नमस्तस्तै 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 नमो नमः। और एक चीज यहां पे है कि अगर आप कहीं पर भी, जैसे कोई भी आपको दंड मिला हुआ है सर, राजा की तरफ से यानी कि सरकार की तरफ से, और आप जेल के अंदर हैं या कानूनी अड़चनों में उलझ चुके हैं, आज से ही आपको एक कार्य करना है, चाहे प्रॉपर्टी से संबंधित हो या चाहे बिजनेस व्यवसाय से संबंधित हो, चाहे इनकम टैक्स से संबंधित हो, तो आज ही खाली से प्रारंभ कर दीजिए इस उपाय को। विंध्याचल चालीसा का पाठ करना प्रारंभ कर दीजिए। और एक नारियल लाइए, नारियल को लाल कलर के कपड़े में आप लपेटिए। कपड़ा इतना बड़ा हो कि पूरा नारियल सात बार लपेटा जा सके। उसके उपरांत आप लाइए पान का पत्ता, पान के पत्ते के ऊपर नारियल को विराजमान करिए और उसकी पूजा करिए। इक्कीस दिन पूजन करना है आपको।
तदुपरांत उसको लाल कलर के कपड़े में बांध के किसी सुरक्षित जगह पे आप रख दीजिए। जितनी भी कानूनी अड़चनें आपकी होंगी आपके फेवर में होता हुआ चला। लेकिन ये कार्य आज से ही आपको करना पड़ेगा, कल पे नहीं, आज से ही अगर करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी आज कोई भी काम करने के लिए अगर आज जा रहे हैं तो आप अपने मस्तक पर लाल कलर का टीका लगा करके निकलिए और अपने घर के मंदिर पर मस्तक टेक करके घर से बाहर जाएं, कार्य आपका आपका सिद्ध होगा। आज आपके लिए लकी कलर रहेगा नारंगी और भाग्य प्रतिशत अंक मिलेगा आपको तीस प्रतिशत। कन्या राशि की बात करें तो कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत बेहतर जाने वाला है। भाग्य साथ देगा, बदलाव और चेंज का प्रबल योग बनता है। तो वहीं पर रिश्ता आज आपका फिक्स हो सकता है, भाई बहनों का प्रेम हो सकता है। आज आपके बच्चे की तरफ से कुछ खुशखबरी मिल सकती है। दो चीजें हो सकती हैं, या तो विवाह रिश्ता फिक्स हो जाएगा या संतान होने का योग बन रहा है, अथवा तीसरा भी और भी हो सकता है कि बच्चा आने वाले की खुशखबरी मिल रही मिल जाए। तो आज ये चीजें बहुत अच्छा है। लेकिन वहीं पर आपके स्वास्थ्य को लेकर के सबसे ज्यादा दिक्कत और दैनिक रोजगार को लेकर के बिजनेस व्यवसायियों व्यापारियों के लिए तो आज का दिन बहुत बेहतर नहीं है। कंफ्यूजन वाली स्थिति जरूर रहेगी, बहुत संभल करके करिए। मान सम्मान प्रतिष्ठा में दिक्कत हो सकती है करियर पॉइंट ऑफ व्यू से। हो सकता है कि ये एलिगेशन या लांछन किसी महिला के द्वारा भी हो सकता है, तो थोड़ा सतर्क रहे। पति पत्नी के बीच में आज संबंध बहुत बढ़िया मधुर नहीं रहने वाला है। हो सकता है लंबे समय से चल रहे वाद विवाद पति पत्नी के साथ में आज ये डिस्प्यूट बहुत बड़ा हो सकता है, सतर्क रहेगा। उपाय क्या करेंगे, किसी किन्नर को क्वाइंस या फिर ग्रीन कलर के वस्त्र इत्यादि या श्रृंगार जो है कि उसको आप दान करें और लाल कलर का फूल, मोदक और पान का पत्ता, दूर्बा, ये गणपति बप्पा को अर्पित करें और एक दीपक प्रज्वलित करके उनके समक्ष बैठ करके आपको ओम गं गणपतये नमः एक माला आपको करनी है। प्रतिदिन आपको करना है। जिस दिन आपने इस चीज को करना प्रारंभ कर दिया, निश्चित रूप से मैं कहता हूं आपके जीवन की दशा दिशा यूं ही बदल जाएगी। आज आपका लकी कलर रहेगा फिरोजी और भाग्य साथ देगा आपका अट्ठाईस प्रतिशत। तुला राशि, जिसका स्वामी शुक्र हो, जो कि हर सुखों का कारक ग्रह हो और वो स्वयं आपके सुख समृद्धि भाव में गोचर कर रहा हो। गाड़ी क्या चाहिए आपको? गाड़ी, प्रॉपर्टी चाहिए, सुंदर मकान चाहिए, सबका योग प्रबल बना हुआ है। आज निर्णय आपको ले सकते हैं गाड़ी का, प्रॉपर्टी का या मकान का, या फिर यात्रा का आप डिसीजन आज लेंगे। घर परिवार में माता पिता और भाई का पूर्ण सहयोग रहेगा। आज कोई भी निर्णय आप अगर लेते हैं वो सक्सेसफुल निर्णय होगा आपका, या चाहे करियर में, बिजनेस में कोई चेंज या कोई परिवर्तन, या किसी भी व्यवसाय को आप दूसरा ब्रांच खोलने की या दूसरी जगह काम करने की प्लानिंग कर रहे हैं, जिसको हम कह सकते हैं स्थानांतरण का योग आज प्रबल रूप से बनता है। तो वहीं पर विदेश जाने वालों के लिए जो कमाने के पर्पज से जा रहे हैं, आज कुछ खुशखबरी जो है कि वहां से आपको प्राप्त हो सकती है। लेकिन दैनिक रोजगार पर विशेष ध्यान करके रखिएगा। अपने मस्तक पर आज लाल कलर का टीका लगा कर निकलिएगा और मंत्र जाप आज करेंगे, या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। और साथ में स्वास्थ्य को लेकर के विशेष ध्यान रखिए। महामृत्युंजय के इक्कीस बार आपको महामृत्युंजय का जाप करके मस्तक पर लाल कलर का टीका लगा करने के पश्चात ही आप घर से बाहर निकले, कार्य आपका सिद्ध होगा। आज आपका लकी कलर रहेगा नीला, भाग्य के साथ आपका देगा तैंतीस प्रतिशत। वृश्चिक राशि की बात करें तो वृश्चिक राशि का स्वामी जिसका मंगल हो और शुक्र के साथ में उपस्थित है, किसी महिला के द्वारा आज आपको प्रोत्साहन मिलेगा, यानी कि कॉन्फिडेंस में मिलेगा आपको आज। और किसी महिला के द्वारा बहुत बड़ा लाभ भी आपको हो सकता है। अगर आपकी कोई भी जॉब में है और आपकी कोई सीनियर महिला है तो निश्चित रूप से कि आप उसके कहने के अनुसार आप वर्क करेंगे तो निश्चित रूप से कि आज वो आपके ऊपर बहुत प्रसन्न रहेगी और इससे आपको आर्थिक लाभ होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहीं पे अगर हम बिजनेस की बात करें तो बिजनेस को लेकर के थोड़ा सा असमंजस वाली स्थिति, लेकिन आज सुबह से लेकर के बारह एक बजे तक काफी डिमोलाइज रहेंगे आप, लेकिन बारह एक बजे के बाद जो है कि जो परिवर्तन होगा, यानी कि पूरे दिन का काम आपका खाली दो घंटे में होने वाला है। आज रुकावटें जरूर होंगी पर कार्य आपका अंततः सिद्ध जरूर होगा। पीपल के वृक्ष पर उपाय क्या करना है आपको, पीपल के वृक्ष पर जल अर्पित करें और साथ में शनि भगवान के दर्शन करें और हनुमान जी के भी दर्शन करें। ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करें। आपके बच्चे की तरफ से मान सम्मान में हानि हो सकती है, कोई शिकायत आपके बच्चे की भी आज आ सकती है या आपकी भी आ सकती है। अगर आप किसी से प्रेम कर रहे हैं तो ये आज प्रेम प्रसंग वालों के लिए, जो लोग प्रेम करते होंगे, प्यार करते होंगे जिसको, उसमें थोड़ी सी सपरेशन वाली स्थिति बने, थोड़ी कहासुनी वाली स्थिति आज बन सकती है। आज आपके लिए फेवरेट कलर जिसको हम कह सकते हैं या एक आपके लिए लकी कलर हम कह सकते हैं, आज आपके लिए नारंगी है। भाग्य साथ देगा आज आपका अड़तीस प्रतिशत। धनु राशि धनु राशि वालों के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहेगा। धन और कुटुंब में दोनों में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है, तो वहीं पर माता के स्वास्थ्य को लेकर के आप ज्यादा परेशान रहेंगे। कोई धार्मिक यात्राएं आपकी हो सकती है और कोई बिजनेस पर्पस से आपकी यात्राएं हो सकती हैं और ये यात्रा काफी लंबी हो सकती है। आपको उपाय क्या करना है, ओम गं गणपतये नमः मंत्र का जाप करना है पूरे विधि विधान के साथ में। लाल कलर का फूल और मोदक उनको अर्पित अवश्य करिए। घी का दीपक प्रज्वलित करने के पश्चात इस मंत्र का जाप करें, आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। आप आपके लिए लकी कलर रहेगा केसरिया और भाग्य साथ देगा आपका तेईस प्रतिशत। मकर राशि मकर राशि वालों के लिए अगर हम बात करें तो आज दिन काफी अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी महिला के द्वारा आज आपको बहुत बड़ा बेनिफिट हो सकता है। अगर आपके कार्य क्षेत्र में कोई महिला है, सीनियर है अथवा जूनियर है, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपके साथ में है और आप उसके साथ में वर्क कर रहे हैं तो बहुत बड़ा बेनिफिट आपको हो सकता है। और यहीं पर अगर आप राजनीतिक क्षेत्र में हैं तो निश्चित रूप से कि जो काम आपका काफी लंबे समय से नहीं बन रहा है, उस महिला के द्वारा आज आपका कार्य सिद्ध हो सकता है। आज आई साइड को लेकर के थोड़ा सा परेशान, सरदर्द इत्यादि चीजें रहेगा, टेंशन सबसे ज्यादा रहेगा। धार्मिक यात्राएं आपकी सुखद और सुलभ भी होंगी। डिसीजंस आपके लिए अच्छा है। भोलेनाथ की पूजा करें आप, जल के अंदर रोली डाल करके और भगवान शिव को अर्पित करना है। पान का पत्ता ले लीजिएगा और पान के पत्ते पर स्वास्तिक बना करके अपनी मनोकामना बोलते हुए भगवान शिव को अर्पित कर दीजिएगा। आज एफर्ट करना आपको पड़ेगा, लाभ बहुत जबरदस्त आज आपको हो सकता है। अगर मार्केटिंग क्षेत्र में है तब भी बहुत बड़ा लाभ होगा। विदेश जाने वालों के लिए यात्राएं बनेगी और आज हो सकता है कुछ खुशखबरी बाहर से आज आपको मिल सकती है। आज आपके लिए लकी कलर रहेगा जामुनिया। भाग्य प्रतिशत अंक देगा आपको छब्बीस प्रतिशत। कुंभ राशि की बात करें तो कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन काफी बेहतर जाएगा। फुल कॉन्फिडेंस में रहेंगे। कार्य आज आपका सिद्ध होगा। कोई भी पीछे काम आपने जो किया होता, जो काफी लंबे समय से इंतजार था, वो आज इंतजार आपका समाप्त होता हुआ नजर आ रहा है। पारिवारिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो परिवार की तरफ से कुछ यात्राएं आपकी हो सकती हैं, या भी हम कह सकते हैं एक राज्य से छोड़ करके दूसरे राज्य में जाना हो सकता है, या हो सकता है कहीं स्थानांतरण परिवर्तन करने का योग बन सकता है। आंखों को और हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है। कुछ गुप्त बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। पेट से संबंधित आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसलिए आज आपको उपाय क्या करना है, हनुमान चालीसा का पाठ करना है, साथ में हनुमान अष्टक का पाठ करें और राम रक्षा स्तोत्र अगर पाठ कर लेते हैं ना तो आपके लिए अति उत्तम हो जाएगा। सारे कार्य आप जो हैं कि आपके सिद्ध हो जाएंगे। आपका लकी कलर आज आपके लिए रहेगा फिरोजी, भाग्य साथ देगा आपका उनतीस प्रतिशत। राशि की बात करें तो मीन राशि वालों के लिए आज का दिन काफी बेहतर जाएगा। मानसिक चिंताएं जो हैं कि जरूर रहेंगी। माता को लेकर के सबसे ज्यादा टेंशन रहेंगे, तो वहीं पर करियर को लेकर के सबसे ज्यादा परेशानियां आज रहेंगी। आपको कोई बदलाव करना चाहते हैं, हो सकता है आपको जबरदस्ती ये परिवर्तन करना पड़ सकता है। स्थिति आपके साथ में बनेगी और साथ में आपके पेट से संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स आपको आज परेशान कर सकता है। भाई और बहनों के साथ में रिश्ते मजबूत होंगे, उनसे कुछ लाभ प्राप्त होगा। अगर अपने जन्म स्थान से पूरब दिशा की तरफ बिजनेस या जॉब अगर करते हैं और ये डिसीजंस आप ले रहे हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। आज आपके लिए भाग्य साथ देगा आज आपका उनतीस प्रतिशत। लकी कलर रहेगा आज आपका पीला। तो ये रहा मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक का आज का हाल। अगला एपिसोड लेकर के पुनः हाजिर होऊंगा, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।